Hey Guys, मैं हूं Aditya और आप देख रहे हैं Mobile Box. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एयरटेल के LIFE INSURANCE के रिचार्ज के बारे में। आप जब एयरटेल का LIFE INSURANCE recharge कराते हो तब आपको कौन-कौन सा उसमें बेनिफिट मिलता है, और उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि जब आप एयरटेल का LIFE INSURANCE क्लेम करने जाओगे तब आपको कौन-कौन सा प्रोसेस फॉलो कर कर आप एयरटेल का LIFE INSURANCE क्लेम कर सकते हो और आप उसका बेनिफिट ले सकते हो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि LIFE INSURANCE का मतलब क्या होता है। जब आप अपने नाम से या फिर किसी और के नाम से LIFE INSURANCE कराते हो, उसमें साफ-साफ लिखा होता है कि आपके मरने के बाद या फिर जिसके नाम से LIFE INSURANCE हो रहा है उसके मरने के बाद जो भी पैसा रहेगा वो सभी पैसा आपके फैमिली मेम्बर को दिया जाएगा। तो भाई आप LIFE INSURANCE का मतलब समझ में आ गया होगा। तो अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको मोबाइल की हर एक वीडियो मिल जाएगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जब आप एयरटेल का LIFE INSURANCE क्लेम करने जाओगे तब आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे और उससे पहले आपको कौन-कौन सा फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि जब आप एयरटेल में LIFE INSURANCE वाला रिचार्ज कराने जाओगे तब ये रिचार्ज आप कितने रुपए का करा पाओगे, और साथ ही हम लोग बात करेंगे कि आपको रिचार्ज कराने पे एक्स्ट्रा क्या बेनिफिट मिलेगा। जब आप ये रिचार्ज कराने जाओगे तब ये रिचार्ज आपको दो प्राइस में देखने के लिए मिलेगा। पहला है एक सौ उन्यासी रुपये में और दूसरा है दो सौ उन्यासी रुपये में। जो पहला रिचार्ज है एक सौ उन्यासी रुपये का, इसमें आपको दो जी बी डाटा पूरे अट्ठाईस दिनों के लिए मिल जाता है, पूरे अनलिमिटेड कॉलिंग आपको इसमें मिल जाएगी और इसमें आपको तीन सौ एस एम एस मिल जाएंगे पूरे अट्ठाईस दिनों के लिए। और उसके साथ आपको एडिशनल बेनिफिट देखा जाए तो इसमें आपको LIFE INSURANCE तो मिलेगा ही, साथ में आपको एयरटेल स्ट्रीम मिल जाएगा और आपको विंक म्यूजिक मिल जाएगा और साथ में आपको हेलो ट्यून भी मिल जाएगा। अगर हम लोग बात करें दूसरे रिचार्ज के बारे में जो दो सौ उन्यासी रुपये का है, इस रिचार्ज में आपको डेढ़ G B per day data मिल जाएगा, अनलिमिटेड कॉलिंग मिल जाएगी और वैलिडिटी आपको अट्ठाईस दिनों के लिए मिल जाएगी और इसमें आपको पर डे सौ एस एम एस आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। और हम लोग बात करें एडिशनल बेनिफिट के बारे में तो इसमें आपको LIFE INSURANCE तो मिलेगा ही, साथ में आपको एयरटेल स्ट्रीम प्राइम मिल जाएगा और साथ में आपको Wynk music free hello tune और आपको फास्ट टैग का जो टैग होता है जो टोल नाके पे लगता है डेढ़ सौ रुपये तक का कैशबैक मिल जाएगा और आपके फ़ोन में एंटीवायरस भी सॉफ्टवेयर आपको अपने फ़ोन में मिल जाएगा। जब आप LIFE INSURANCE का रिचार्ज कराने जाओगे तब आपको याद रखना है कि आपकी एज अठारह साल से ज़्यादा होनी चाहिए और पचपन साल से कम होनी चाहिए। जिसके नाम पे नंबर अलर्ट होगा उसी को ये LIFE INSURANCE मिलेगा। तो आपको याद रखना है कि आप किसके नंबर पे LIFE INSURANCE का रिचार्ज करवा रहे हो और आपकी एज क्या है।
जब आप इन रिचार्ज को कराने जाओगे तब आपको ध्यान रखना कि आप ये रिचार्ज अपने Airtel Thanks App से करो या फिर आप अपने किसी एयरटेल नज़दीकी शॉप पे जाकर ही करो, तभी जाकर आप एयरटेल LIFE INSURANCE का फ़ायदा ले पाओगे। नहीं तो आप किसी और ऐप से करते हो जैसे पेटीएम, गूगल पे, फ़ोनपे जैसे ऐप से करते हो तब आपको LIFE INSURANCE का प्रॉफिट आपको नहीं मिल पाएगा। ये तो बात हो गया कि जब आप इसे रिचार्ज करा लोगे और रिचार्ज कराने के बाद आपको अपने फ़ोन में एडिशनल बेनिफिट क्या देखने के लिए मिलेगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जब आप एयरटेल का LIFE INSURANCE रिचार्ज करा लेते हो अपने नंबर पे, तब आपके उसी नंबर पे एक मैसेज आता है जिस पे एक लिंक दिया रहता है एयरटेल की तरफ से। उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप एयरटेल की ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाओगे। जब आप वेबसाइट पे जाओगे और वेबसाइट जब ओपन हो जाएगी तब आपको एक फॉर्म फिलअप करने के लिए कहेगा। उस फॉर्म में आपको आईडी प्रूफ मांग सकता है, जैसे कि आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस जैसे कार्ड मांग सकता है और साथ में आपका फ़ोटो भी मांग सकता है। इन सभी फॉर्म को फिलअप करने के बाद आप उसे सबमिट कर दीजिए। अगर आपको इन सभी फॉर्म को फिलअप करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप वन नाइन एट पे कॉल करके कस्टमर केयर से बात करके भी ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, या फिर आप किसी एयरटेल शॉप पे जाकर भी ये फॉर्म फिलअप करवा सकते हो। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आप जब LIFE INSURANCE क्लेम करने जाओगे तब आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ सकते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि आपको जो ये LIFE INSURANCE एयरटेल की तरफ से दिया जा रहा है, ये एक्चुअली में HDFC bank की तरफ से LIFE INSURANCE आपको दिया जाएगा। इसमें आपको टर्म एंड कंडीशन पूरे अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप एयरटेल की ऑफिशियल वेबसाइट से इसका टर्म एंड कंडीशन पढ़ सकते हो। और मैं आपको इसमें जो इम्पोर्टेंट बातें हैं मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। तो पहला तो ये है कि जब आप एयरटेल का LIFE INSURANCE क्लेम करने जाओगे तब आपको एयरटेल या फिर एयरटेल के किसी भी कस्टमर केयर से आपको कोई भी मतलब नहीं होगा। आप इसका जो क्लेम करोगे वो डायरेक्ट आप HDFC bank के तरफ से करोगे। हाँ, जो भी फॉर्म फिलअप होंगे वो सभी बैंक के एयरटेल के तरफ से ही होगा, वो एयरटेल HDFC को भेजेगा, लेकिन जो भी अमाउंट दिया जाएगा वो HDFC bank के तरफ से ही दिया जाएगा, उसमें एयरटेल का कोई भी हाथ नहीं होगा। और दूसरा इम्पोर्टेंट ये है कि जब आप HDFC bank में अपना LIFE INSURANCE क्लेम करने जाओगे और बैंक से आपकी झड़प हो जाती है तब एयरटेल आपकी उसमें कोई भी मदद नहीं करेगा। इस प्रॉब्लम को आपको खुद ही निपटना होगा। और तीसरा है, सबसे इम्पोर्टेंट है, जो एयरटेल और HDFC bank की तरफ से है कि आपकी एज अट्ठारह और पचपन साल के बीच में होनी चाहिए। जिसके नाम पे नंबर रजिस्टर्ड है उसी को ही LIFE INSURANCE का बेनिफिट मिलेगा। और जब कोई क्लेम करने आएगा तो उसका बेटा होना चाहिए, उसकी पत्नी होनी चाहिए या फिर उसकी बेटी होनी चाहिए। नहीं तो अगर कोई रिश्तेदार आके उसको क्लेम करता है तब HDFC bank उस रिश्तेदार को या फिर किसी और को LIFE INSURANCE क्लेम करने नहीं देगा।
अब हम लोग बात कर लेते हैं चौथे और आखिरी टर्म एंड कंडीशन के बारे में। जब आप HDFC bank में LIFE INSURANCE क्लेम करने जाओगे तब आपको चार पांच डॉक्यूमेंट जो है बिल्कुल अच्छे तरह से तैयार कर लेना है। जैसे कि पहला है कि उसका जिस आदमी की मृत्यु हुई है उस आदमी का डेथ सर्टिफिकेट, दूसरा उसका पोस्टमार्टम रिपोर्ट, तीसरा डॉक्टर की तरफ से रिटर्न में लिखा होना चाहिए कि इस, इस व्यक्ति की मृत्यु कैसे और कब हुई है, और हॉस्पिटल का मोहर भी लगा होना चाहिए। और चौथा उस, उसके पहचान के लिए पैन कार्ड जैसे वोटर आईडी, आधार कार्ड जैसे डॉक्यूमेंट आपको साथ ले जाना पड़ेगा। और बाकी जो सभी कंडीशन या फिर जो भी बाकी सभी रूल रहेंगे वो सभी आपको HDFC bank में अच्छे से समझा दिया जाएगा। तो Friends आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मैंने इस वीडियो में आपको क्या चीज़ें बताई हैं, जैसे कि आप इसे कितने का रिचार्ज करा पाओगे, आप आपको फॉर्म फिलअप करने में क्या-क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ सकता है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको मोबाइल की हर एक वीडियो मिल जाएगी। तो मिलता हूँ आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।